जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को kp study point YouTube channel पर। तो दोस्तों TA Army bharti को लेकर यानी कि Territorial Army bharti को लेकर एक नोटिफिकेशन जो है, आप सभी जो नोटिफिकेशन ये देख रहे हैं, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। इस नोटिफिकेशन में जो है ta Army bharti का जो है शेड्यूल बताया गया है और इस नोटिफिकेशन को मेरे एक सब्सक्राइबर ने ही भेजे हैं और उन्होंने मुझसे पूछे हैं कि क्या ये नोटिफिकेशन जो है रियल है या फेक है, क्या 16 नवंबर से ta Army की रैली शुरू हो रहा है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं इसी नोटिफिकेशन के बारे में कि क्या ये सही है या गलत है। तो सबसे पहले इस नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप सभी देखेंगे इस नोटिफिकेशन के अंतर्गत बताया गया है recruitment schedule in infantry and illogical territorial army unit for the year 2021-22। और यहाँ पे देख सकते हैं जोन वन के रैली के बारे में बताया गया है। जोन वन की जो रैली है 16 से लेकर 21 नवंबर 2021 तक बताया गया है और इसका लोकेशन ऑफ रिक्रूटमेंट भी दिया गया है, यानी कि रैली कहाँ पर कंडक्ट होगा वो भी यहाँ पे बताया गया है और यहाँ पे पोस्ट की जानकारी भी दिया गया है। इसके अलावा लुधियाना का भी यहाँ पे पालमपुर का भी लोकेशन जो है दिया गया है और यहाँ पे आप सभी देखेंगे इसका जो बताया गया है कि 16 से लेकर 21 नवंबर तक इस लोकेशन पर जो है ये सभी रैली होने वाला है। इसके अलावा आप सभी देखेंगे कि 18 से 25 नवंबर के बीच भी रैली दिया गया है और इसका भी लोकेशन यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं। इसके अलावा आप सभी देख सकते हैं पंजगाम यहाँ पे रैली लोकेशन है 18 से 22 नवंबर 2021 इसमें बताया गया है जीडी भर्ती का। इसके अलावा भी आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पे जैकली रेजिमेंट सेंटर श्रीनगर का भी बताया गया है लोकेशन, जो कि 14 से 17 नवंबर 2021 तक और इसमें टोटल पोस्ट चौहत्तर बताया गया है। इसके अलावा आप सभी देखेंगे जोन टू की भी रैली जिसके अंतर्गत बिहार, उत्तर प्रदेश ये सभी स्टेट आते हैं। तो जोन टू के अंतर्गत भी आप सभी देख सकते हैं इसका भी रैली यहाँ पे दिया गया है कि 2 से लेकर 10 दिसंबर 2021 तक रैली होगा फैजाबाद एंड भुवनेश्वर में और इसकी पोस्ट की डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है। इसके अलावा आप सभी देखेंगे zone 3 की रैली के बारे में यहाँ पे बताया गया है कि 14 से 19 दिसंबर तक दार्जिलिंग वेस्ट बंगाल में होगा और अंडमान निकोबार जो स्टूडेंट हैं उनके लिए 15 से 25 दिसंबर और इसमें पोस्ट की डिटेल्स भी दिया गया है कि कितना कितना पोस्ट रहने वाला है। इसके अलावा आप सभी देखेंगे कि जोन फोर की रैली भी यहाँ पर दिया गया है कि 30 दिसंबर से लेकर 9 जनवरी 2022 तक चलेगा और बेलगाम, सिकंदराबाद ये सभी इसका लोकेशन दिया गया है। और यहाँ पे एक सर्विसमैन के बारे में भी बताया गया है कि इस दिन से इसका रैली होने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी को बता दें कि ये नोटिफिकेशन को जब आ, मैंने देखे तो नोटिफिकेशन को देखते ही मुझे पता चल गया कि ये फेक है, क्योंकि मैंने आप सभी को जो लास्ट ईयर के 2019 का जो नोटिफिकेशन है आप सभी को मैंने बताए थे 2019 में जो भर्ती हुआ था ta Army का, उसी नोटिफिकेशन को जो है किसी ने एडिट किया है, यानी कि इसके केवल जो डेट है आप सभी यहाँ पर देख रहे हैं, इसी डेट को एडिट करके किसी ने बनाया है। और ये 2019 के ही सेम नोटिफिकेशन है, क्योंकि उसका लोकेशन और पोस्ट की संख्या में बिल्कुल चेंजेज कुछ भी नहीं किया गया है, सेम यहाँ पे डिटेल्स दिया गया है और केवल डेट यहाँ पे चेंज किया गया है। तो दोस्तों मैंने इस नोटिफिकेशन को जो है जब देखे तो बिल्कुल ये फेक नोटिफिकेशन है, क्योंकि पिछले जो नोटिफिकेशन था 2019 का, उस नोटिफिकेशन से मैंने इसकी तुलना की तो बिल्कुल सेम ये नोटिफिकेशन देखने को मिला। साथ ही साथ जब ये नोटिफिकेशन मेरे पास आया तो मैंने इस नोटिफिकेशन को जो है ऑफिशियली वेबसाइट पर भी गए, जो Territorial Army का ऑफिशियली साइट है वहाँ पे भी मैंने देखे कि वहाँ पे कोई भी वैकेंसी का नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है। 2019 का ही लास्ट भर्ती का नोटिफिकेशन मुझे वहाँ पे देखने को मिला, क्योंकि 2020 में आपका भर्ती नहीं हुआ था और 2021 में भी अभी तक नहीं आया है। साथ ही साथ ऑफिशियली जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर होता है, 16 से 22 अक्टूबर का जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर था, उस न्यूज़पेपर को भी मैंने देखे तो वहाँ पे भी ये नोटिफिकेशन मुझे देखने को नहीं मिला। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन अभी तो जो है हम फेक ही मानेंगे, क्योंकि अभी इस नोटिफिकेशन को लेकर कोई भी ऑफिशियली जानकारी मेरे पास नहीं है, यानी कि कोई भी जानकारी जो है अभी नहीं मिला है जिससे हम इस नोटिफिकेशन को सच माने। तो इस नोटिफिकेशन को बिल्कुल फेक है, क्योंकि किसी जो है किसी ने स्टूडेंट कोई भी जो है इसे एडिट करके, यानी कि जो इसकी डेट को जो है एडिट करके इस नोटिफिकेशन को वायरल किया है। और इस नोटिफिकेशन को मेरे एक सब्सक्राइबर ने ही मेरे पास भेजे थे और उन्होंने पूछा था कि क्या यह रियल है या फेक है। तो दोस्तों ये बिल्कुल फेक नोटिफिकेशन है, बिल्कुल फेक है। इस तरह के नोटिफिकेशन पर आप बिल्कुल ध्यान ना दें। और कुछ दिन पहले और भी नोटिफिकेशन वायरल हुआ था जिसमें 22 अक्टूबर से रैली के बारे में बताया गया था। तो इस तरह के काफ़ी सारे जो नोटिफिकेशन है TA Army को लेकर अभी के समय में वायरल हो रहे हैं। तो आप सभी इस तरह के नोटिफिकेशन पर ध्यान ना दें और कोई भी अगर आपको इस तरह के जानकारी मिलता है तो आप हमें शेयर ज़रूर करें, Instagram पर, टेलीग्राम पर, कहीं पर भी या ईमेल पर भी आप हमें सेंड करें, क्योंकि जो भी नोटिफिकेशन आता है स्टूडेंट उसी नोटिफिकेशन को देखकर जो है उस डेट को रैली लोकेशन पर चल जाते हैं और पता चलता है कि वहाँ पे कोई भी रैली नहीं है। तो इससे काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट जो है निराश हो जाते हैं। तो आप सभी इस तरह के जो जो भी वायरल नोटिफिकेशन है इस पर विश्वास ना करें। जब भी इसका जो वैकेंसी आता है या आपका ऑफिशियली वेबसाइट पर इसका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा और इसके अलावा रोजगार जो समाचार पत्र है वहाँ पे आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों जब भी वैकेंसी आएगा आप सभी को हम अपडेट कर देंगे, आप सभी हमारे साथ बने रहिए। और अभी जो है ये नोटिफिकेशन बिल्कुल फेक है, आने वाले समय में ये सही भी हो सकता है, लेकिन अभी जो है बिल्कुल ये फेक हम मानेंगे, क्योंकि कोई भी ऑफिशियली इसके बारे में जानकारी नहीं मिला है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।